भागलपूर की बेटी के मुरीध हुए परधान मंत्री मोदी मौझूद लोगों ने अपुरूबा की तारीफ की और देश के प्रधानमंत्री मोधी ताली बजाने से खुद को रोक नहीं पाए। अपुरूबा के दादा जी स्वर्गिया गुनेस्वर परसाथ सेंग बिहार सरकार की सिक्षा मंत्री रह चुके हैं। इतनी कम उम्र में ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और सबसे खुशी की बात ये है कि अभी तक पूरे जितने भी लोग यहां हर स्टेट से एक एक रप्रेसेंटेटेटेव हैं। इस कमरूर में इतनी बड़ी उचाई हासल करना बहुत बड़ा बात है मेरे लिए। तो आज हम लोग पहले तो पार्लिमेंट गए वहां लोगसभा राजसभा देखा। उसके बाद हम लोग का स्टार्ट हो गया स्पीच फिर हम लोगों ने सेंट्रल हॉल गए और वहां पे बहुत बड़ डिग्निटरीज आये जैसे नरेंद मोदी जी राजनात सिंग जी ओम बिरला जी ऐसे बहुत सारी डिग्निटरीज थे फिर हम लोगों ने फोटो किक फिर उसके बाद हम लोग पीएमो गए प्रामिस्टर के ऑफिस उसके बाद वहां आये उनके साथ फोटोग्राफ्स क्लिक हुआ और उसके बाद उन्हों ने इंटराक्ट किया हम लोगों के साथ एक घंटा जिसमें कि उन्हों ने हमसे लेक अनेक सवाल पूछे निताजी इसका अपूरा श्रे मेरे पेरेंट्स मेरे फैमली सबको जाता है और बस आप लोगों का अशिरवाद ऐसा ही हमेशा बना रहे मेरे पर और मैं ऐसे ही काम्यावी हासिल कर दे रहूं और आपका बिहार का और प्रिभारत का नाम ऐसे ही उचाई पर पहुँचाई पर मेरी बेटी ने आज बिहार कर प्रतिनिहित्यु करके अधरीया प्रतिनिहित्यु के सामने उन्हों वसने मुझे बहुत इस बात की खुसी है कि जो पुरा समू, पुरे देश से जिन 23 बच्चों का चैन हुआ था, उसमें सबसे छोटी मेरी बेटी रही और इतने कम उमर में इसने ये मुकाम हासिल किया, ये हमारे लिए बहुत ही गौरव का विसा है और मैं इसके लिए स्वार से प् और खुसी का जो एक अफसर प्रिदान किया है, वो सदेव करती रहे और मेरे लिए अपुर्वा को बहुत साला सिर्वाद है और इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं भागलपूर में गंतंत दिवस को लेकर त resurrection जोरो पर चल रही है दो साल कोरोना एक कारण, सभी तरह के कारिकरमों पर जहां पाबंधी लगी थी, जिसका कोई भी कारिकरम नहीं हो पा रहा था लेकिन इस बार सभी तरह के कारिक्रमों पर छूट मिलने के बाद सेंटिस कमपाउंड में गंतन दिवस की तयारी को लेकर फाइनल परेड की तयारी का जाजा लेने जलाधिकारी सुब्रत कुमार सेइन और सीनर एसपी आनंद कुमार पहुंचे जहानों ने परेड का जाजा जलाधिकारी ने बताया कि इस बार 11 जहांकिया निकाली जाएगी और भीड के मद्यनेजर भी सुरक्षा की पुक्ता इंतजमात किये गए हैं जहांकिया इस बार यह तीसरा साल होगा जो तो आप देख रहे हैं कि कोवीट के कारण बंध था जहांकियों गरों का प्रदर्शन नहीं होता था तो यह जहांकिया भी रहेंगी और जितने भी हमारे प्लाटून्स हैं टूप्स ने सब लोग अच्छा मेहनत कर रहे हैं और कर्म कर उसकी हत्या करदने का प्रयास किया गया था जिसके बाद प्रिताकदरा थाने में मामला दर्च कराया गया था वही इस कार्ड में निलेस यादब आरोपी बनाया गया था जिसका मामला किसूर नियालय में चला गया था निलेस यादब का मामला पॉक्सो कोट में चल वहीं सरकार को प्रिता को दस लाख रुपीय मुआपजा देने का कोट ने आदेश दिया है। अब इसे कुमार की सोन नियाए बोर्ट चले गए। यहाँ एक अभ्यूग जो निलेश जादते वो उस समय से घटना के बाद पकड में नहीं आ रहे थे। इसमें 363 में साथ साल की सजा पची सजा रुपीय अर्थ दंड। 365 में साथ साल की सजा पची सजा रुपीय अर्थ दंड। और वक्सो की धारा 6 में आजीवन करवास मिर्त्यू प्रंत चेस जीवन काल तक इनकी सजा पर करार रहेगी और एक लाग रुपीय अर्थ दंड। जितने भी अर्थ दंड है उसकी रासी पिडिता को दी जाएगी तोटल 8 लाक रुपया होता है अर्थ दंड। और पिडिता के साहता अर्थ चुकि वो बहुत यह हुई अगरिप भी है तो उसको सरकार के द्वारा 10 लाक रुपयया मौपजारासी है तू मिर्देश बिहार में सलाब बंदी है वहीं जहरीली सलाब पीकर लगातार लोगों की मौते भी हो रही हैं सिवान में जहरीली सलाब पीने से कल ही जहां च्छा लोगों की मौत हो चुकी है उसके बाबजुद भी लोग सलाब पीने से परहेज नहीं कर रहे हैं सहर के बबरगन स्थाना च्छित्र के मोहदी नगर मुख्य मार्ग के एक दुकान की सामने तीन घंटे से भी जड़ा सम इसने उसे गाड़ी में बिठाया और थाने ले गई वहीं आसपास की लोगों का कहना है कि धडलने से बिहार में सराब की बिक्री हो रही है जिसकरन लोग सराब पीकर लगातार ऐसे देखे जा रहे हैं वहीं आम लोग सराब बंदी को लेकर प्रसासंद्वरा उठाए गए कदमों पर भी सवाल खड़े कर रहे हैं राष्ट्रे बालिका दिवस के अवसर पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कारिक्रम के तहद भागलपूर में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ विसे पर कई कारिक्रम आयोजित किये गए थे इसमें बिजेता परती भागियों को जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन द्वारा फुरुसकार देकर सम्मानित किया गया जिलाधिकारी ने कहा कि राष्ट्रिय बाली का दिवस के अवसर पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कारिकरम के तहट बच्चों को जागरूक करने के उद्धेश से यह कारिकरम आयुजित किया गया था और सरकार की इस योजना के तहट बच्चे लाब ले यही हमलों का मु स्वित भी किया गया और आप देख रहे हैं कस्तुरवा गांधी वाली का विद्याले की लड़कियां आई भी है तो बहुत अच्छा माहल है और बहुत अच्छे तरीके से इस प्रग्राम को आई भी किया गया है कई सारी स्कीम्स जो है मानिया मुख्यमंत्री जी ने शुर प्रिनाम है कि अब कोई भी नौकडी हो चाहे वो गुरूप सी, कुरूप डी, कॉंस्टेबर, डीएसप, डिप्किक लेक्टर तो आपको काफी संख्या में जो है महिला कर्मी पता दिकारिया आपको देखने को मिलेंगे ये जो मानिया मुख्यमंत्री जी ने जो प्रयास या जो जीवी का जो पूरे कांदोलन के रूप में है तो उसका असर दिखने को मिल रहा है काफी बच्चे भी जो है लड़किया उत्साही थे तो मैं इस कारिकरम के सफल आयो जनके लिए मैं पूरी टीम को धन्यवाद दे जाता हूँ कमहार नाले के सामने से ग्राम रच्चा दल सहर पुलीस मित्र के दुरा गंतंत्र दिवस और सौड़क सौरक्षा को लेकर जागरुकता रैली निकाली गई रैली में ग्राम रच्छा दल के पुरूस और महिला सदस्य हाथ में तिरंगा लिये पूरे सहर का भ्रमन कर लोगों से हेलमेट लगाने और सीट बेल्ट लगा कर चलने की अपील करती नज़राए। गंतन दिवस के सुबबसर पर नसा मुक्ती हमारे बिहार में जो ड्रीम परजर्प्ट बिहार सरकार का है उसमें हम लोग नसा मुक्ती अभियान निकालें और गंतन दिवस के सुबबसर पर एवम रोड एक्सिडेंट के लिए हम लोग सुच्छा अभियान निकालें और भागलपूर के बरारी थाना चत्र के सुर्खी कल जोपडपटी मिसरा टोली में नसा मुक्त समाज बनाने को लेकर बरारी थाना और जंता के बीच एक अहम बैठक रखी गई जिसमें पूरे बरारी समाज को नसा से मुक्ती दिलाने पर चर्चा की गई एक तरब जहां समाज के कई गन्यमान लोगों ने अपनी बाते रखी वहीं दूसरी और प्रसासन ने भी स्वच्छ वा स्वस्ते साथी नसा मुक्त वाड़ बनाने की बात कही भाजपानेत्री बभीता मिस्रा ने लोगों से अपील करते वे कहा कि अपना भागलपूर को पंजाब ना बनाए जिस तरह पंजाब में युवाओं में नसे की लथ है उससे यहां की युवाद दूर रहे उन्होंने कहा कि यहां की 90% महिलाएं किसी काम में बढ़ चड़कर हिस साले रही है उमीद हमारा वाड़ वा समाज नसा मुक्त बनेगा वहीं कारिकरम कदरान गाउं के ध्रंजय यादव फंटूस कुमार सहीद दर्जनो लोग मौजूद थे और वही नसा को ले करके जो कितना घर बच्चा बिगर रहा है इस पर कोई आवाज नहीं उठा था आज तक भागलपूर में भागलपूर में हमारी गौराइया इन्वरामेंट वारियर्स भारतिय वनेजीब संस्थान स्रिष्टी गंगा प्रहरी परियावरन उमजन कल्यान सुसाइटी के संयुक्त प्रयास से प्रोजेक्ट चाहट के तहफ के तहथ गौराइया संद्रच्चन पर गोश्टी वा घोसलावी तरण कारिकम के तहथ चर्च हुई और निसल को घोसलोग का वी तरण किया गया मौके पर पियाबी पटना के इस सखायक न दे सक हुआ गुरईया संडरचक संजे कुमार ने कहा कि दैनिक बहवार बतलाव सहित कई कारणों से घर आंगन की गुरईया हमसे दूर चली गई है हलाकि अभी भारत में इसकी संख्या इस्थीर है लेकिन अगर संडरचन नहीं किया गया तो एक दिन ये बिलुप्त हो जाएंगी इसलिए गुरईया के संडरचन के लिए एक जागरुकता जरूरी है उनने का कि हर घर में दाना पानी और बॉक्स की विवस्ता के साथ थोड़ा प्यार देना होगा गरूर संडरचक और बिहार के पक्ची मैन अर्विन मिस्जा ने कहा कि आज गरूर बिलुप्त के कगार पर है अगर गुरईया को बचाने की पहल नहीं हुई तो ये भी नहीं दीखेगी उन्होंने कहा कि गुरईया का संबन्द गाय गोबर से है जहां यह होता है गुरईया आसपास रहती है उन्होंने कहा कि गरूर संदच्छन के साथ ही साथ इस प्रजाती की सभी चिडियों का संदच्छन हुआ इसलिए जब गुरया का संदच्छन होगा तो उसके साथ दूसरे जीवों का भी संदच्छन होगा गोश्टी को संबोधित करते हुए डाल्फिन संदच्चक प्रोफेसर सुनील चौधरी ने कहा गौरया संदच्चन के लिए जन जागरुक तावस सक है इसमें युवाओ को जोडने की जरुरत है क्योंकि इनकी अहम भूमिका रहती है मौके प्रयोजित प्रदर्सनी में हमारी गौरया और परियावरन योद्धा की और से कृत्रिम घोसला एवं गौरया के अहार की प्रदर्सनी लगाए गई गृरईया संदाच्छन पर संजय कुमार की पुस्तक ओरी गृरईया और अभी मैं जिन्दा हूँ गःईया प्रदर सितकी गई पीरपैथी नगर पंचाइत में करपूरी ठाकूर की जहनती मनाए गई बिहार के पुर मुख्य मंत्री वर जन्नाय करपुरी ठाकुर का निन्नानुआ जन्मोचसब धूमधाम के साथ मनाया गया राज़त के पीरपैंथी नगर में नगर अधच जानिसार आलम की अधचता में जैनती मनायी गई वही पीरपैंथी विधान सवा के पुरुविधायक रामिलास पासवान ने कहा कि जन्नाय करपुरी ठाकुर बिहार के तीन बार मुख्य मंत्री रहे उन्होंने हमेशा ही गरीबों सोसितों की आवाज बुलंद की जैनती समहारों में राज़त के यूवा परकंड अध्यच मुकेस यादव उपाध्यच राम यादव प्रभारी मुहमद इर्फान ओम परकास पंडित सहित अन्ने कई लोग मौजूद थे